Hello friends, welcome to my YouTube channel Gk trick krishan sheela. Friends, मैं krishan sheela आपके वह अपने YouTube channel Gk trick krishan sheela YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं राष्ट्र इंडियन जीके के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न जो हर एक कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होंगे। तो फ्रेंड्स, ले चलते हैं आपको हमारे प्रश्नों की ओर। प्रश्न नंबर एक है वो है कि लोथल किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है Rajasthan, option B Gujarat, option C Punjab, option D है मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लोथल है वो भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर दो है, राजस्थान भारत के किस दिशा में स्थित है? ऑप्शन ए कहता है कि दक्षिण, ऑप्शन बी कहता है उत्तर पश्चिम, ऑप्शन सी कहता है पूर्वोत्तर, ऑप्शन डी है पश्चिम। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा उत्तर पश्चिम। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर तीन है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से प्रारंभ हुई? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी वो उत्तर प्रदेश राज्य से स्टार्ट हुई थी। प्रश्न नंबर चार की ओर ले चलते हैं। प्रश्न नंबर चार कहता है कि विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है? फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो आने वाले एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए कहता है Narendra Modi stadium, option B कहता है Sawai Man Singh stadium, option C कहता है पार्थ स्टेडियम, ऑप्शन डी कहता है ईडन गार्डन स्टेडियम। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। जो सबसे बड़ा स्टेडियम है वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है जो गुजरात में स्थित है। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर पाँच कहता है कि जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए थे? ऑप्शन ए है आठ, ऑप्शन बी कहता है बारह और ऑप्शन सी कहता है चौबीस। फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जैन धर्म में थे वो चौबीस तीर्थंकर हुए थे। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर पाँच, अब प्रश्न नंबर छः की ओर ले चलते हैं। प्रश्न नंबर छः कहता है कि जय हिंद का नारा किसने दिया था? Option A Bhagat Singh, option B Rajguru, option C Swami Vivekananda, option D कहता है सुभाष चंद्र बोस। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। जय हिंद का नारा है वो भगत सिंह द्वारा दिया गया था।
फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर सात की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर सात कहता है कि तालीकोट का युद्ध कब हुआ? ऑप्शन ए कहता है पंद्रह सौ चौरानवे, ऑप्शन बी कहता है पंद्रह सौ पैंसठ, ऑप्शन सी कहता है कि सत्रह सौ चौहत्तर, ऑप्शन डी कहता है अठारह सौ इक्यावन। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। तालीकोट का युद्ध है वह पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर आठ, पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? Option A Chandarbardai, option B Sanjam Rai, option C Chanakya, option D कहता है मेगस्थनीज। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा चंद्रबरदाई। पृथ्वीराज रासो है वो चंद्रबरदाई द्वारा लिखी हुई रचना है। प्रश्न नंबर नौ की ओर ले चलता हूँ। प्रश्न नौ, नंबर नौ कहता है राजस्थान का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? ये प्रश्न भी काफ़ी शानदार प्रश्न है। Option A Jodhpur, option B Bikaner, option C Udaipur और ऑप्शन डी कहता है कोटा। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान का सबसे बड़ा संभाग है वो जोधपुर संभाग है। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर ग्यारह दस, प्रश्न नंबर दस कहता है कि भारत का अंतिम हिंदू सम्राट कौन था? Option A Prithviraj Chauhan, option B कहता है पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान, ऑप्शन ए कहता है Hamirdev Chauhan, option C Babur, option D कहता है अकबर। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत का अंतिम हिंदू सम्राट था वो पृथ्वीराज चौहान था। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर ग्यारह, खेल दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? ऑप्शन ए है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी कहता है major Dhyanchand, option C Sachin Tendulkar, option D कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, आपको पता है कि हॉकी के जादूगर के नाम से मशहूर मेजर ध्यानचंद की याद में खेल दिवस मनाया जाता है। ग्यारह नंबर प्रश्न का ऑप्शन बी राइट। प्रश्न नंबर बारह कहता है कि घूमर कहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो फ्रेंड्स, ऑप्शन ए है वो राजस्थान, ऑप्शन बी है पंजाब, ऑप्शन सी कहता है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी कहता है गुजरात। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, घूमर है वो राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर तेरह कि पंचतंत्र के रचयिता कौन है? Option A Shudraka, option B Visakha Dutta, option C Valmiki, option D कहता है विष्णु शर्मा। तो फ्रेंड्स, आप सब इसका उत्तर जानते होंगे कि पंचतंत्र है वो विष्णु शर्मा द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी राइट होगा।
प्रश्न नंबर चौदह है कि भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? Option A Indira Gandhi, option B Bhakra Nangal और ऑप्शन सी है हीराकुंड बांध, ऑप्शन डी कहता है नागार्जुन सागर बांध। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा option number C Hirakud Hirakud बांध। प्रश्न नंबर पंद्रह कहता है कि कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो Ssc Gd के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ Ssc Gd exam में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो प्रश्न है कि कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? Option A Tamil Nadu, option B Kerala, option C Karnataka, option D है आंध्र प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा Andhra Pradesh, option D is right. Friends प्रश्न नंबर सोलह कहता है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? Option A Swami Dayanand Saraswati, option B Swami Vivekananda, option C Raja Rammohan Roy, option D Guru Govind. तो फ्रेंड्स रामकृष्ण मिशन की स्थापना है वो स्वामी विवेकानंद जी द्वारा की गई, तो इसका ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। फ्रेंड्स प्रश्न नंबर सत्रह कहता है कि बंगाल विभाजन कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पाँच, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सात, ऑप्शन सी उन्नीस सौ आठ, तो ऑप्शन डी उन्नीस सौ पैंतालीस। तो फ्रेंड्स आपको बता देते हैं बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन के समय हुआ था, वो उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। फ्रेंड्स अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि ऊँटों का देवता किसे कहा जाता है? Option A Goga ji, option B Teja ji, option C Pabu ji, option D है रामदेव जी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टी सी कि ऊँटों का देवता है वो पाबू जी को कहा जाता है। Option C is right answer. Friends अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई और किसने की थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ छः में मोहम्मद अली जिन्ना, ऑप्शन बी कहता है उन्नीस सौ छः में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा, ऑप्शन सी कहता है उन्नीस सौ छः में खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा, ऑप्शन डी कहता है उन्नीस सौ सात में सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुस्लिम लीग की स्थापना है वो मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा उन्नीस सौ छह ईस्वी में की गई थी। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर बीस की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर बीस कहता है कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? Option A Angad, option B Arjun Dev, option C कहता है गुरु गोविंद, ऑप्शन डी कहता है स्वामी दयानंद सरस्वती। फ्रेंड्स, आप इसका जल्द से आंसर दीजिए। प्रश्न नंबर बीस का, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो खालसा पंथ की स्थापना है वो गुरु सॉरी खालसा पंथ की स्थापना है वो अर्जुन देव द्वारा की गई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर इक्कीस कहता है कि मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए पाँच जनवरी, ऑप्शन बी पाँच अक्टूबर, ऑप्शन सी दस दिसंबर, ऑप्शन डी पंद्रह जून। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मानवाधिकार दिवस है वो दस दिसंबर को मनाया जाता है। प्रश्न नंबर बाईस, सूरत अधिवेशन कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ नौ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ आठ, ऑप्शन सी उन्नीस सौ तेरह, ऑप्शन डी कहता है उन्नीस सौ सात। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सूरत अधिवेशन है वो उन्नीस सौ सात ईस्वी को हुआ था। तो option D is right. Friends, आपको अगले प्रश्न की ओर ले चलते हैं। अगला प्रश्न है कि यंग इंडिया के संपादक कौन थे? ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो बार बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। ऑप्शन ए कहता है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी कहता है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी कहता है लाला लाजपत राय, ऑप्शन डी कहता है बाल गंगाधर तिलक। तो यंग इंडिया के संपादक थे वो महात्मा गांधी जी थे। तो इसका option A is correct. Friends, प्रश्न नंबर चौबीस की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर चौबीस कहता है कि शिपकिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? ये भी प्रश्न S S G D exam के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए कहता है Himachal Pradesh, B Rajasthan, C Gujarat, D Goa. तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शिपकिला दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। Option A is correct. अगला प्रश्न है कि नो स्पिन के लेखक कौन है? ये आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। A Virat Kohli, B Sachin Tendulkar, C Rashid Khan, D Shane Warne. तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के महान क्रिकेटर थे शेन वॉर्न, उनका निधन हो गया। उनके द्वारा नो स्पिन बुक लिखी गई थी। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर 26 की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 26 कहता है कि राजा राममोहन राय की मृत्यु कहाँ हुई? Option A London, option B Bristol, C Calcutta, D Chicago. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राजा राममोहन राय की मृत्यु ब्रिस्टल में हुई थी। प्रश्न नंबर 27 कहता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ऑप्शन ए 13 अप्रैल 1903, ऑप्शन बी कहता है 13 अप्रैल 1919। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर पंजाब में हुआ था 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। फ्रेंड्स, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 28 कि पूना पैक्ट कब हुआ था? फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी शानदार प्रश्न है। ऑप्शन ए 16 अगस्त 1932, ऑप्शन बी कहता है 16 अक्टूबर 1938, ऑप्शन सी कहता है 18 अगस्त 1932, ऑप्शन डी कहता है 18 अक्टूबर 1905। तो फ्रेंड्स, पूना पैक्ट है वो महात्मा गांधी व डॉक्टर बी आर अंबेडकर के मध्य हुआ था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 16 अगस्त 1932 ईस्वी को। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर दिन हम जो वीडियो अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक जा सके। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर 29, असम का लोक नृत्य कौन सा है? Option A dandiya, option B है बीट, ऑप्शन सी कहता है घूमर, ऑप्शन डी कहता है कथकली। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसमें थोड़ा लिखने में टाइपिंग में मिस्टेक होगी। इस असम का है वो बिहू, असम का जो लोक नृत्य है वो है बिहू। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर 30, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, हर्षवर्धन, डी कहता है कि कुमार गुप्त प्रथम। तो फ्रेंड्स, आपको इसको पता है कि option number D is right. Nalanda विश्वविद्यालय की स्थापना वह कुमार गुप्त प्रथम द्वारा की गई थी। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर 30 है कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? ये भी लगभग बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। तो option A Surat, B Mumbai, C Calcutta, D option है अहमदाबाद। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भारत का मैनचेस्टर है वो अहमदाबाद को कहा जाता है और राजस्थान का मैनचेस्टर भीलवाड़ा को कहा जाता है। तो option number D is right, Bharat का मैनचेस्टर है वो अहमदाबाद।
आपको ले चलते हैं प्रश्न नंबर इकतीस की ओर। प्रश्न नंबर इकतीस कहता है कि विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड्स, ऑप्शन ए बाईस मई, ऑप्शन बी कहता है तेईस जून, ऑप्शन सी बाईस अप्रैल, ऑप्शन डी है तेईस नवंबर। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा वो सी, बाईस बाईस अप्रैल को है वो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। तो option C is correct answer. Friends, प्रश्न नंबर आपको बत्तीस की ओर ले चल की ओर ले चलते हैं। प्रश्न नंबर बत्तीस कहता है कि वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? ऑप्शन ए दो सौ पैंसठ, ऑप्शन बी कहता है तीन सौ पचानवे, ऑप्शन सी कहता है दो सौ पचानवे, ऑप्शन डी कहता है चार सौ अड़सठ। तो फ्रेंड्स, भारतीय संविधान में वर्तमान में चार सौ अड़सठ अनुच्छेद हैं। Option D is right. प्रश्न नंबर तैंतीस कहता है कि वर्तमान में भारत का राष्ट्रपति कौन है? ये आने वाली एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए कहता है गोविंद सिंह डोटासरा, ऑप्शन बी कहता है अरविंद केजरीवाल, ऑप्शन सी कहता है अमित शाह, ऑप्शन डी कहता है लालू प्रसाद यादव। फ्रेंड्स, इसमें थोड़ी ऑप्शन में थोड़ी मिस्टेक हो गई है। इसका आप राइट आंसर कमेंट बॉक्स में पिन कीजिए। इसका राइट आंसर होगा द्रौपदी मुर्मू, जो वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति है। तो फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर चौंतीस की ओर ले चलता हूँ। प्रश्न नंबर चौंतीस कहता है कि भारतीय संविधान का हृदय किसे कहा जाता है? Option A Pandit Jawaharlal Nehru, option B Mahatma Gandhi, option C doctor Bhimrao Ambedkar, option D Narendra Modi. तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि भारतीय संविधान का जनक व भारतीय संविधान का हृदय डॉक्टर बी आर अंबेडकर को कहा जाता है। Option C is right. Friends, प्रश्न नंबर है पैंतीस कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसके अलग होने पर भारत दो भागों में विभाजित हो जाता है? Option A Assam, option B Sikkim, option C Nagaland, option D है उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगर असम दो भागों में विभक्त हो जाता है तो भारत भी दो भागों में विभाजित हो जाता है। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर छत्तीस कि आयरन लेडी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? Option A Mamata Banerjee, option B Indira Gandhi, option.
सी, ऑप्शन सी इसने थोड़ा मिस्टेक कर दिया है, ऑप्शन डी है सोनिया गांधी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा option number B, iron lady के नाम से इंदिरा गांधी को जाना जाता है। फ्रेंड्स प्रश्न नंबर सैंतीस की ओर ले चलते हैं। कांग्रेस विभाजन कब हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ छः, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सात, ऑप्शन सी उन्नीस सौ आठ, ऑप्शन डी कहता है उन्नीस सौ नौ। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए, कांग्रेस का विभाजन है। सॉरी फ्रेंड्स, इसका फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ सात ईस्वी में कांग्रेस का विभाजन हो गया था। फ्रेंड्स प्रश्न नंबर अड़तीस की ओर ले चलते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए कहता है कि ग्यारह अगस्त, ऑप्शन बी कहता है ग्यारह जून, ऑप्शन सी कहता है ग्यारह अक्टूबर, ऑप्शन डी कहता है ग्यारह सितंबर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ग्यारह अक्टूबर को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। Option C is right. Friends अगले प्रश्न है की ओर ले चलते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत का भाषा के आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य कौन सा था? फ्रेंड्स ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है जो बार बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन ए कहता है Maharashtra, option B Madhya Pradesh, option C Andhra Pradesh, option D है उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ये भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का प्रथम राज्य था वो आंध्र प्रदेश था। प्रश्न नंबर चालीस, अंकोर वाट के स्मारक किस देश में स्थित है? ऑप्शन ए चीन, तो फ्रेंड्स इसका राइट हो, आंसर होगा option number B, Angkor Wat के जो स्मारक है वो कंबोजिया कंबोडिया देश में स्थित हैं। फ्रेंड्स प्रश्न नंबर इकतालीस, हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजन हो रहा है? ये आने वाली हर एक कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप लिख लीजिए। Option A Qatar, option B Dubai, option C London, option D है भारत। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जो हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप चल रहा है वो कतर में चल रहा है। प्रश्न नंबर बयालीस है कि राजस्थान का अजायब घर किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है Bikaner, option B Ajmer, option C Jaipur, option D कहता है जैसलमेर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, वो अजायब घर राजस्थान का अजायब घर है वो बीकानेर को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा बीकानेर।
फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर तैंतालीस की ओर चलते हैं कि रणथंभौर में बत्तीस खंभों की छतरी किसने बनाई थी? ये काफ़ी शानदार प्रश्न है। Option A Prithvi Singh, option B Hamirdev, option C Krishnadevaraya, option D है पृथ्वीराज चौहान। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा option number B Prithviraj Chauhan द्वारा रणथंभौर में बत्तीस खंभों की छतरी का निर्माण करवाया गया था। Friends, option number friends sorry प्रश्न नंबर चवालीस है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये प्रश्न लगभग कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है, जो आने वाले भी एग्जामों के लिए वो ये प्रश्न है वो बहुत महत्वपूर्ण है। फ्रेंड्स, इस प्रश्न को आप गौर से देखिए कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है। Option A Prithviraj Chauhan, option B Skandagupta, option C Samudragupta, option D कहता है सम्राट अशोक। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कि भारत का नेपोलियन है वह समुद्रगुप्त को कहा जाता है। आप मुझे कमेंट करके ये भी बताइए कि ये भारत का नेपोलियन इन्होंने किस किसने इनको कहा था। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर पैंतालीस, भारत का प्रथम गृह मंत्री कौन था? Option A Pandit Jawaharlal Nehru, option B Radhakrishnan, option D Morarji Desai, option D Sardar Vallabhbhai Patel. तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा option number D Sardar Vallabh Bhai Patel, जिसे भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। फ्रेंड, प्रश्न नंबर छियालीस, कलिंग का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ? तो ऑप्शन ए कहता है कि 221 ईसा पूर्व है, ऑप्शन बी कहता है, ऑप्शन बी है वो है 321 ईसा पूर्व है, ऑप्शन सी दो सौ इकसठ ईस्वी, ऑप्शन सी कहता है दो सौ इकसठ ईस्वी। तो फ्रेंड्स, इसमें थोड़ी ऑप्शन में मिस्टेक हो गई थी। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा वो हो गया दो सौ दो सौ इकसठ ईसा पूर्व को कलिंग का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर सैंतालीस, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी क्या थी? Option A New Delhi, option B Orissa, option C Kolkata, option D है मुंबई। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा कलकत्ता। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर अड़तालीस, बांग्लादेश के निर्माण के समय भारत के प्रधानमंत्री भारत के किस प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हुआ था? तो option A Pandit Jawaharlal Nehru, option B Narendra Modi, option C Indira Gandhi, option D Morarji Desai. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। वो बांग्लादेश का निर्माण हुआ था, उस वह भारत के इंदिरा गांधी उसमें प्रधानमंत्री थी, जिसके नेतृत्व में बांग्लादेश का निर्माण हुआ। वो प्रश्न नंबर उनचास, भारत में हजार व पाँच सौ रुपये पर नोटबंदी कब हुई थी? फ्रेंड्स हमारे उसमें भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी थे, तो उन्होंने पाँच सौ व हज़ार रुपये के नोट पर प्रतिबंध लगाया था। तो वो कब लगाया? तो ऑप्शन ए कहता है चौदह नवंबर दो हज़ार चौदह, सोलह नवंबर दो हज़ार चौदह, बारह नवंबर दो हज़ार चौदह, ऑप्शन डी कहता है सोलह नवंबर दो हज़ार पंद्रह। तो फ्रेंड्स आप इसका जल्द से उत्तर दीजिए। ऑप्शन बी इज राइट. तो सोलह नवंबर दो हज़ार चौदह ऑप्शन बी इज राइट. अगर फ्रेंड आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपको हमारे ये प्रश्न अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। फ्रेंड्स प्रश्न नंबर आपको पचास की ओर ले चलता हूँ। यह आपका होमवर्क के लिए है, आप इसका उत्तर है वो कमेंट बॉक्स में दीजिए कि ये भारत के निम्न राज्य हैं जिसकी आपको राजधानी बतानी है। तो फ्रेंड्स आपसे निवेदन है कि प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आने वाली हर एक कंप्यूटर एग्ज़ाम की दृष्टि से ये प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। मैं आपको ये वादा दिलाता हूँ कि ये अगर आपने पचास प्रश्नों को अच्छे ढंग से देख लिया हो तो आने वाले एग्ज़ाम में यहाँ से आपको पाँच से सात प्रश्न जरूर मिलेंगे। तो प्लीज़ आप हमारे चैनल पर डेली आप एक वीडियो अपलोड किया जाता है, उसे देखना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली वीडियो में।